दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं हमारा हडा भडा टैरिस गार्डेन और अभी बहुत बारिस हो रही है और अभी देखें पूरा बादल लगा हुआ है और बहुत सा पेर पोधे जो है बहुत अच्छा और उसको अच्छा से निट्रेशन मिल रहा है तो यह अपना भी का कर रहा है अच्छे से फ्लावरिंग दे रहा है और देंगें कितना सुंदर से इसको पूरा मिल रहा है तो बहुत अच्छा सःते हैं आए और अभी जुह हम करने जा रहे है दोस्तों दिखाते हैं चली यह पौधा जो है सो आप देख रहे हैं ओल का है तो हम जो है सो हो गिया च्छिस महना हो गया इसको इसमें सो है लगा दिये थे ओल आर देखिए एक जो पौधा था बहुत बड़ा पैश तो गळ गिया हैं आप देख सकते हैं यह गल गिया इस यह पौधा हुआ है और यह जो ओल देख रहे हैं इसमें जो है सो ओल भी था और यह साग भी था तेरा सब भी है बहुत सारा तो उपर से ही दिख रहा है इसका मिट्टी जो है से बहुत हलका है इस कंटेनर का तो जहां भी जैदा अच्छा मिट्टी रहता है उसमें जैदा यह जो है सब मिट्टी वाली सबजी जो ओल कहिए जिसे आलो हुआ सकरकंध हुआ तो उसका अच्छा सा ग्रोथ होता है देखे इधर भी है तो इधर हम लगते है छोटा है इस साज लगते है बड़ा है कि चोटा चोटा ओल है तो इसको हम पौधा है तो इसको हटा देते हैं कि देखे है तो इतना बड़ा है दूसर धाय सग्राम इतना बड़ा होगा या देशी ओल है तो इसका जितना भी जो यह पाठ होता है इसका टोटी कहते हैं इसको तो इसी को इसमें हम दबा देते हैं और फिर अगला पौधा जो है सुत्यार हो जाएगा तो देखे जो भी पौधा निकला है तो उसी तरह छोटा छोटा जो इसका ओल का जो टोटी है वह इसी में निकला है तो इस सब को जो है सो गार देते हैं इस तरह तो इभी नया ओल जो है तो तयार हो जाएगा तो इसको देखिए इतना बड़ा है तो अब नया ओल जो है इसको तयार हो जाएगा यह पौधा ऐसा होता है जो आप इसको अपसालो भर जो है तो इसमें रहने दे फिर अपना समय आता है तो यह निकल जाता है एक इभी मिट्टी हलका है तो हाथ से ही हो जाता है तो देखते हैं इभी कितना बड़ा है इसको हम इसे ही दबा देते हैं छोटा ही है इसमें ज्यादा नहीं लिकलेगा तो हम इसको इस तरह दबा देते हैं अ स्बाज्यार के बहुत सार तो हम मिट्टी के कंटेनर शायजों मिट्टी के हिसाव जुनw अपन भी समय ए तो उबहुत सार हो गए है खुद से इसको लगाने की पूरा जिसे फैलता है बस फैलते जाता है इतना हाइबेस्ट कर लिये हैं दोस्तों ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा कॉमेंट करें लाइक करें और सब्सक्राइब करें और अगले वीडियो मिलते हैं थैंक यू